नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Stocks News by RB में। वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि चार स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करेंगे जिनको बहुत बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है और चारों स्टॉक्स पे कंप्लीट एनालिसिस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो क्या क्या कंटेन करेगी, एक बड़ी न्यूज़ है वो कंटेन करेगी, चार स्टॉक्स हैं जिनको बेनिफिट होने वाला है ये कंटेन करेगी, उन सबका कंप्लीट एनालिसिस कंटेन करेगी क्योंकि ये वो स्टॉक्स हैं जो पैसा डबल करने में माहिर है, एक्चुअली में माहिर हैं अगर टाटा के स्टॉक्स की बात की जाए तो। कंप्लीट डिस्कशन होगा इस वीडियो के अंदर। वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा अगर आपको पसंद आए तो। अगर पसंद नहीं आती है तो ये ट्राई कर रहा हूँ मैं न्यू वीडियो जो कि साढ़े पाँच मिनट से ज़्यादा की होने वाली है, तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले ट्रेंड की बात लेते कर लेते हैं। पिछले पाँच साल में इसने 400 परसेंट का रिटर्न दिया है, मतलब दो सौ रुपये का स्टॉक था, आज बारह सौ पैंसठ रुपये पे है। क्यों बाय करना चाहिए आपको लॉन्ग टर्म के लिए? देखिए ज़्यादातर जो मार्केट्स हैं, अब मैं कहूँ कि अगर मैं रेवेन्यू रेवेन्यू की बात कर लेता हूँ, इक्कीस सौ करोड़ का रेवेन्यू था 2018 में इसका, तो 2018 के 2100 करोड़ से अगर इस साल की बात करें हम, पिछला साल थोड़ा सा खराब था इसका, इस साल इसका रेवेन्यू अप्रोक्सीमेटली सैंतीस सौ करोड़ रहने वाला है। तो करीबन करीबन आपका 1600 करोड़ का रेवेन्यू में डिफरेंस आने वाला है इस साल में। तो एक साल स्लो था, वो आपको पता ही है, कोविड की सेकेंड लहर और वो सारे पंगे हुए थे, स्टोर्स बंद थे, तो वो प्रॉब्लम्स थी इसके साथ, ऑनलाइन डिलीवरीज नहीं हो पा रही थी। और दूसरा अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूं मैं, 201 करोड़ से बढ़ के कितना हो गया, चार छः सौ सत्रह करोड़ होने वाला है इस साल, तो 416 करोड़ का इसमें ग्रोथ, शानदार ग्रोथ है इसकी। और देखिए आप, अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो सैंतीस परसेंट था प्रमोटर्स का, वो सैंतीस ही है। एफ I ने एक डेढ़ परसेंट कम किया है, पर वो कमी किसने पूरी कर दी है, डी I ने पूरी कर दी है। उन्होंने करीबन करीबन पाँच परसेंट के अराउंड स्टेक उठाया, बारह पॉइंट पाँच परसेंट है उनका। पिछले तीन क्वार्टर का डिफरेंस बता रहा हूँ मैं आपको। पब्लिक की शेयर होल्डिंग पच्चीस परसेंट से कम हो गई, इक्कीस पॉइंट छः परसेंट हुई है, तो ये भी बहुत बड़ा आपको फर्क समझ में आएगा। तो अब वो उस न्यूज़ पे आ जाते हैं जिसकी वजह से इसको बेनिफिट होने वाला है। देखिए टाटा की सुपर ऐप लॉन्च होने वाली है अप्रैल में ही, आपको आईपीएल के दौरान दिखेगी वो ऐप लॉन्च होती है। हाँ, पर यह है कि इस क्वार्टर में उसका असर नहीं दिखेगा, नेक्स्ट क्वार्टर में दिखाई देगा आपको उसका असर। बट वैसे भी स्टॉक बहुत शानदार है। तो उस ऐप में होने क्या वाला है, कौन कौन सी चीज़ें मर्ज होने वाली है, देखिए उसमें आपका क्या क्या होगा। क्रोमा, क्रोमा जिसमें आप इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान खरीदते हैं, आपने कई बार देखा होगा कि इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने भी आपके इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो आप क्रोमा पे खरीद सकते हैं, जाके ऑनलाइन स्टोर हो जाएगा उसका। बिग बास्केट आपका जो ग्रोसरी आप खरीदते हैं, वन एम जी फार्मेसी का जो है, इसके अलावा मैं टाटा क्लिक की बात करता हूँ, उस पर भी आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। क्रोमा आपका स्टोर्स होते हैं इनके, एयर एशिया भी होगा इसमें, विस्तारा होगा। इसके अलावा टाइटन और तनिष्क भी इसी का हिस्सा होने वाला है। तो ये बहुत सारी चीज़ें। इसके अलावा वेस्ट साइड और स्टारबक्स, स्टारबक्स पे मेजर नज़र बनाए रखनी है। स्टारबक्स पे आप इसके जो कॉइन्स यूज बन देंगे ये गिफ्ट के रूप में TATA NEU, वो आप उस पर यूज़ कर सकते हैं स्टारबक्स पे। देखिए टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट दूसरा होगा स्टॉक जिसमें मैं कह रहा हूँ कि बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए। और वैसे भी देखिए आप बेसिक्स देखेंगे कंपनी के, पूरा एनालिसिस देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्यों कह रहा हूँ मैं टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट भी एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर होने वाला आने वाले टाइम में ये है। बट एक्चुअली में भी मैं बता रहा हूँ, देखिए तीन हज़ार छः सौ करोड़ का आपका रेवेन्यू था दो हज़ार उन्नीस में, वो रेवेन्यू बढ़ के आठ हज़ार करोड़ डबल हो गया है तीन साल के अंदर। तो रेवेन्यू में ग्रोथ हर एक डिपार्टमेंट में घुस रहे हैं, रेवेन्यू डबल होने के पूरे चांसेस है, रेवेन्यू डबल हो चुका है। हर दो साल में अगर रेवेन्यू डबल होता रहा तो आप सोचिए कहाँ पहुंचेगा। अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो चार सौ अड़तीस करोड़ से बढ़कर नौ सौ पैंसठ करोड़, तो पाँच सौ सत्ताईस करोड़ का प्रॉफिट भी डबल हो गया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है किसी भी स्टॉक के लिए अगर मैं बात करूँ तो। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं कि प्रमोटर की शेयर होल्डिंग में कोई चेंज नहीं है। एफ ने थोड़ी सी शेयर होल्डिंग बढ़ाई है पॉइंट सेवन परसेंट के अराउंड, वही डी आईज ने उतनी शेयर होल्डिंग बेची है पॉइंट सिक्स के अराउंड, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत शानदार है। तो ये सेकंड स्टॉक होगा जिसको बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है TATA NEU APP का। तीसरा होगा आपका टाइटन कंपनी। चौथा थोड़ा सा छुपा हुआ स्टॉक है, वो आपको ज़्यादा नहीं पता होगा। सताईस सौ छः रुपये का प्राइस आप जानते ही हो, ये स्टॉक तो बहुत बड़ा मल्टी बैगर साबित हुआ है आज तक भी और आगे भी होगा, इसमें कोई डाउट मत रखिए। पंद्रह हज़ार सात सौ करोड़ का रेवेन्यू था इसका जब 2000 मार्च 2018 की अगर मैं बात करूं, आज के दिन में सताईस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है। तो यही चीज़ें इस स्टॉक को बहुत शानदार बनाती है। देखिए ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ का रेवेन्यू में ग्रोथ हुआ है, इससे ज़्यादा टाटा कंज्यूमर का हुआ है। बट हाँ, अगर प्रॉफिट की बात करें तो सत्रह सौ करोड़ से बढ़ के प्रॉफिट इसका बत्तीस सौ तैंतीस सौ करोड़ रुपए हो चुका है, पंद्रह सौ पचास करोड़ का डिफरेंस है। यही कमी रह जाती है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट में, वहाँ मार्जिन थोड़े से कम है, यही एक प्रॉब्लम है। देखिए इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो बावन पॉइंट नौ था प्रमोटर्स का, वही है, अठारह पॉइंट चार था एफ आई का जो कि अठारह पॉइंट छः हो गया, दस पॉइंट एक था किसका आपका डी आई का जो दस पॉइंट पाँच हो गया, और पब्लिक की शेयर होल्डिंग पॉइंट फाइव परसेंट कम हुई है। तो ऐसे शेयर होल्डिंग आपको पता ही है ऐसी ही कम होती है, लोग फायदा उठाते हैं F I D I public से माल उठा के। अगला होगा टाटा कॉफ़ी। पाँच साल में इसने ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया, बट ये वो उस बात पे चल रहा है अब। इसके जो स्टारबक्स से लिंक्स हैं और हर जगह आपको दिखेगा। टाटा कॉफ़ी नियो ऐप पे भी बिकेगी आपको टाटा की कॉफ़ी, और ये भी फ़ायदा मिलेगा दोनों जगह से। स्टारबक्स पे टाटा के नियो कॉइन्स बेच पाएंगे जो सुपर ऐप आएगी, उससे जो प्रमोशंस भी होंगे इसके। ठीक है दोस्तों, तो 130 करोड़ का रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है पिछले चार से पाँच साल में। अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी बढ़ा है पचास परसेंट के अराउंड, चौवन करोड़ था जो कि अस्सी पॉइंट नौ करोड़ हो गया, तो छब्बीस करोड़ के अराउंड प्रॉफिट भी बढ़ा है इसका। तो ये भी एक स्टॉक है जो कि बेनिफिशरी होगा उस न्यू ऐप का जो कि मार्च में लॉन्च होने वाले हैं। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो सतावन पॉइंट पाँच था प्रमोटर का, वही का वही है। अगर एफ आई की बात करें पॉइंट वन से बढ़ के पॉइंट फोर हुआ है, डी आई ने कम किया है पॉइंट एट परसेंट से फाइव पॉइंट टू से फोर पॉइंट फोर, पब्लिक की थर्टी सेवन पॉइंट सेवन। तो ये चार स्टॉक्स बहुत बड़े बेनिफिशरी होने वाले हैं न्यू ऐप के। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करना मत भूलिए।